सो हेलो एवरीवन, आज के इस क्लास में हम लोग कंप्यूटर के ट्वेंटी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने वाले हैं। इसमें बेसिक बेसिक क्वेश्चंस लिए गए हैं, तो आप स्टार्टिंग से लेकर के एंड तक कंप्लीट देखना, क्योंकि एग्जाम में भी इसी प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, यदि मेमोरी चिप वोलेटाइल हो तो, अगर हमारा जो मेमोरी है वो वोलेटाइल हो तो क्या होगा? तो आंसर इसका जो है ना ऑप्शन बी, जो कि है इसके कंटेंट खत्म हो जाएंगे यदि करंट को टर्न ऑफ कर दिया जाएगा। तो देखो ये टेम्प्ररी होता है, अस्थाई होता है। अगर हम अपना डेटा या फिर कंटेंट जो है ना इसको सेव करके नहीं रखे और टर्न ऑफ पावर ऑफ हो गया तो हमारा डेटा और जो कंटेंट होगा वो डिलीट हो जाएगा। तो यदि मेमोरी चिप वोलेटाइल होगी तो क्या हो जाएगा, ये कंटेंट ख़त्म हो जाएगा और ये टेम्प्ररी होता है, इस बात को आप याद रखेंगे। एग्जाम्पल अगर आपसे पूछेगा तो आप यहाँ एग्जाम्पल दे सकते हैं रैम का, जो कि रैंडम एक्सेस मेमोरी, और इसका जस्ट ऑपोजिट होता है रोम, रीड ओनली मेमोरी, वो परमानेंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड नंबर है, डैश सॉफ्टवेयर कोड को कोड में त्रुटियों का पता लगाने का प्रोसेस है। वो कौन सा सॉफ्टवेयर है जो कोड या फिर प्रोग्राम में एरर का पता लगाता है, फाइंड आउट करता है और उसको सॉल्व सॉल्व भी करता है? तो ये डिबगिंग राइट आंसर होगा। याद रखेंगे कंप्यूटर प्रोग्राम के अंदर में जितने भी एरर या फिर प्रॉब्लम जो होता है ना उसको फाइंड आउट और सॉल्व करने की ये प्रोसेस होती है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, कियोस्क ये है क्या? तो ये एक कंप्यूटर स्टेशन होता है जो जनता को विशिष्ट और उपयोगी सूचना और सेवाएं उपलब्ध कराता है। तो याद कैसे करेंगे, फर्स्ट टाइम अगर आप देख रहे हैं तो आपको टेंशन नहीं लेना है, आप ध्यान से बस क्लास को स्टार्टिंग से लेकर के एंड तक देखिए और इसी तरह के और भी प्रैक्टिस सेशन लाए जाएंगे जिसमें क्वेश्चंस रिपीट होंगे तो ऑटोमेटिक उसमें आपको याद हो जाएगा, तो इसका टेंशन नहीं लेना है। ओके, तो यहाँ जो कियोस्क है ये क्या है, एक कंप्यूटर स्टेशन होता है जिसमें जनता को, जो पब्लिक को ये विशिष्ट और उपयोगी सूचनाएं और सेवा सेवाएं सेवाओं का ये उपलब्ध कराता है। अगला क्वेश्चन है, सी डी रोम व सी डी आर डब्ल्यू में क्या फ़र्क है, difference between C D ROM और सी डी आर डब्ल्यू क्या है। तो सी डी आर डब्ल्यू जो है ना इसको हम क्या कर सकते हैं, इट कैन बी राइट, यानी कि इसको हम लिख सकते हैं, लेकिन जो सी डी रोम है इसको क्या करते हैं, केवल पढ़ा जाता है। और इसका फुल फॉर्म भी आप लोग देख लीजिएगा, मैं बता दे रही हूँ तो कहीं पर लिख लीजिएगा या फिर ध्यान से सुनिएगा तो भी आपको याद रह जाएगा। सी डी रोम जो है ना, सी डी रोम का फुल फॉर्म हो जाएगा यहाँ पर compact disc read only memory होगा। और सी डी आर डब्ल्यू है जिसका कॉम्पैक्ट डिस्क हो जाएगा सी डी का, आर डब्ल्यू का क्या होगा तो रीराइटेबल होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सीपीयू का वह भाग जो प्रोग्राम को एक्सेस और डिकोड करता है। सीपीयू का कंट्रोल प्रोसेसिंग यूनिट होता है फुल फॉर्म, तो इसका कौन सा वो भाग जो कि प्रोग्राम को एक्सेस और डिकोड करता है और विभिन्न प्रणाली घटकों में उसके प्रवाह को समन्वित करता है, यानी कि ये क्या करता है, कोऑर्डिनेट करता है इसके flow to the various system of system components को। आंसर क्या होगा? ऑप्शन फर्स्ट, ऑप्शन फर्स्ट तो नहीं होगा, राइट आंसर इसका हो जाएगा नियंत्रक इकाई। अब देखो हिंदी इंग्लिश में थोड़ा सा आपको समझने में डिफ़िकल्टी होगी यहाँ पर, लेकिन नियंत्रक इकाई यानी कि कंट्रोल यूनिट सीयू यहाँ पर आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला हमारा क्वेश्चन है, कंप्यूटर प्रोग्राम उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा में लिखे जाते हैं। जो कंप्यूटर प्रोग्राम है उसको हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में लिखा जाता है, तथापि यानी कि हाउएवर प्रोग्राम के मानवीय वाचक रूपांतर को क्या कहा जाता है? आंसर इसका क्या हो जाएगा, यानी कि ह्यूमन रीडेबल वर्जन जो है इसका प्रोग्राम का, उसको क्या कहेंगे हम लोग? कंचे, अनुदेशन सेट, सोर्स कोड या फिर word size. Answer is option C, इसको हम लोग सोर्स कोड कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, I hope इतना आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट है, जब किसी प्रेजेंटेशन को सेव किया जाता है, मान लीजिए आप पावर पॉइंट में कोई प्रेजेंटेशन तैयार किए, उसको सेव कर रहे हैं, तो उस टाइम क्या करना चाहिए? तो प्रेजेंटेशन की सभी स्लाइड उसी फाइल में सेव होती है। ऑप्शन बी है, तो दो फाइलें बनाई जाती है, आप दो फाइल बनाएंगे और ग्राफिक्स के लिए एक ग्राफिक्स के लिए एक कंटेंट के लिए, यानी कि एक ग्राफिक्स के लिए आप फाइल बनाएंगे, दूसरा कंटेंट के लिए, ऐसा नहीं करना है। तो प्रत्येक स्लाइड के लिए एक फ़ाइल बनाएंगे, हर एक स्लाइड के लिए हम फाइल नहीं बनाएंगे। प्रत्येक एनिमेशन या ग्राफिक के लिए फ़ाइल बनाई जाती है, बिल्कुल नहीं। आप प्रेजेंटेशन तैयार किए हैं, मान लीजिए वो टेन स्लाइड्स का हो, तो आप क्या करेंगे, प्रेजेंटेशन को कि जितनी भी स्लाइड्स हैं ना वो एक ही फाइल में या फिर उसी फाइल में सेव होती हैं। तो ये ऑप्शन फर्स्ट हमारा राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, डैश फाइल और फोल्डर को प्रदर्शित करता है, वो कौन सा एक्सप्लोरर या फिर कौन सा सॉफ्टवेयर है जो फाइल और फोल्डर को क्या करता है, प्रदर्शित यानी कि शो करता है तथा कंप्यूटर के कार्य को आगे बढ़ाता है। और जो कंप्यूटर के जितने भी फंक्शंस होते हैं उसको ये आगे बढ़ाता है, जिसमें फाइल हायरार्की के भीतर ही एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन में जाने की जाने में सुविधा होती है। आंसर क्या होगा 98 का? यहाँ पर ऑप्शन फर्स्ट जो कि है माइक्रोसॉफ्ट इंटरनेट नेट एक्सप्लोरर होगा। कहीं कहीं आपको देखने को मिलेगा एम एस, इंटरनेट आई और एक्सप्लोरर ऐसे देखने को मिलेगा। और माइक्रोसॉफ्ट कहीं नहीं लिखा हुआ रहेगा, इंटरनेट एक्सप्लोरर भी लिखा हुआ रहेगा, तो राइट आंसर यही होगा। नेक्स्ट है, आपके कंप्यूटर में हार्ड डिस्क में वायरस है। मान लीजिए आपके कंप्यूटर के हार्ड डिस्क में क्या है, वायरस है, तो इसे पता लगाने की सामान्य विधि क्या होगी? ऑप्शन देखिएगा ध्यान से, तो ऑप्शन में आपको आंसर मिलेगा ही नहीं। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। कोई भी हार्ड डिस्क या फिर कोई भी आपका सिस्टम में वायरस है तो वहाँ पर आप कैसे उसको पता लगा सकते हैं? तो वायरस टोटल वेबसाइट से स्कैन करके हम वायरस है या नहीं इस चीज़ के बारे में पता लगा सकते हैं। Option D is the right answer. Next question है, मेमोरी जिसे रैंडम एक्सेस मेमोरी रैम भी कहते हैं, तो अभी जस्ट मैं इसका फुल फॉर्म बताई थी, रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है। ये वोलेटाइल यानी कि टेम्पररी होता है। इसमें अगर डेटा डेटा या फिर कंटेंट है उसको सेव हम नहीं किए हुए हैं, पावर ऑफ हो गया तो डिलीट हो सकता है, तो इसीलिए ये टेम्पररी है। ओके, तो इसमें बोला गया है कि ये क्या करता है, तो ये इलेक्ट्रॉनिक घटक होते हैं जो डेटा को स्टोर करता है। और रैम और रोम में कौन सबसे ज़्यादा डेटा को स्टोर करता है? तो ये रोम होता है, क्योंकि ये परमानेंट होता है और इसमें अगर पावर ऑफ हो गया तो कंटेंट हमारा डिलीट हो जाता है। नेक्स्ट है, किसी प्रोग्राम में एरर्स को ठीक करने को क्या कहते हैं? डिबगिंग है, बगिंग है, रेक्टिफाइंग और मॉडिफाइंग। किसी भी प्रोग्राम में एरर को ठीक करने को हम लोग डिबगिंग कहते हैं। तो देख सकते हैं इसी में ये वाला क्वेश्चन रिपीट हो गया, तो आगे से ऐसा क्वेश्चन आएगा तो आपका कभी भी एरर उसमें नहीं होगा। तो आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन फर्स्ट। नेक्स्ट है, असेंबलर का प्रयोग डैश में लिखे गए प्रोग्राम को ट्रांसलेट करने के लिए किया जाता है। जो असेंबलर है ना, उसका प्रयोग कहाँ पर किया जाता है? आंसर इसका हो जाएगा असेंबली लैंग्वेज में लिखे गए प्रोग्राम को ट्रांसलेट करने के लिए किया जाता है। आगे क्वेश्चन है कि एक ही प्रोसेसर को प्रयोग करते हुए एक ही कंप्यूटर सिस्टम में साथ साथ या यहाँ पर दो या दो से अधिक प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने की ऑपरेटिंग सिस्टम की क्षमता डैश होती है। तो ध्यान से पढ़िएगा, यहाँ पर बोला है दो या दो से अधिक प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने की ऑपरेटिंग सिस्टम की क्षमता क्या कहलाती है? आंसर होगा इसका ऑप्शन सी, जो कि है मल्टी प्रोग्रामिंग इसको कहेंगे, क्योंकि प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने के लिए यहाँ पर बोला है तो मल्टी प्रोग्रामिंग। और अगर क्वेश्चन यहाँ पर सी यानी कि एक कंप्यूटर और दो सीपीयू का यूज़ पूछता तो वहाँ पर हो जाता मल्टी प्रोसेसिंग आंसर होता। तो कंफ्यूज नहीं होना है। कंप्यूटर प्रोसेस का बुनियादी लक्ष्य डेटा को डैश बदलना है, यानी कि जो कंप्यूटर प्रोसेस है उसका बुनियादी लक्ष्य डेटा को क्या करना है, सूचना में बदलना है, टेबलों में, फाइल में, ग्राफ में, या आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। इसका बुनियादी लक्ष्य जो है डेटा को इंफॉर्मेशन में क्या करना है, बदलना है।
आंसर सूचना हो जाएगा। डॉक्यूमेंट की हार्ड कॉपी, जो डॉक्यूमेंट होती है उसकी हार्ड कॉपी क्या होती है? तो प्रिंटर पर प्रिंट होती है। Option D answer. Next है, निम्न में से कौन सी आउटपुट डिवाइस है? अब इनपुट आउटपुट डिवाइस तो एवरीवन नोज, सभी जानते हैं ना कि क्या होता है, फिर भी मैं आपको यहाँ पर बता देती हूँ। तो इनपुट डिवाइस की अगर हम बात करें, किसे कहेंगे इनपुट डिवाइस? तो किसी भी डिवाइस के द्वारा कंप्यूटर में कुछ भी चीज़ को हम इन करते हैं ना, इनपुट करते हैं, उसको इनपुट कहते हैं, है ना। जैसे कि एग्जांपल में लिख लीजिएगा, कीबोर्ड हो गया, उसके बाद माउस हो गया, स्कैनर हो गया, then microphone, light phone, ये सब क्या है? इनपुट डिवाइस है। और अगर आउटपुट डिवाइस किसे कहते हैं पूछा जाएगा, तो इनपुट किया गया जो इंस्ट्रक्शन है, निर्देश जो है ना, प्रोसेसिंग होने के बाद डिवाइस में जिस भी रूप में हमें जो हमें रिजल्ट मिलता है, चाहे वो हार्ड कॉपी में हो या फिर सॉफ्ट कॉपी में हो, उसे ही हम आउटपुट डिवाइस कहते हैं। अब इसके कुछ एग्जांपल्स हैं, जैसे इनपुट डिवाइस के एग्जांपल्स मैं आपको बताई, वैसे ही लिख लेना आउटपुट डिवाइस के examples. Monitor, printer, plotter, multimedia projector, sound card या स्पीकर, ये सब हो जाएंगे। तो आंसर यहाँ पर क्वेश्चन क्या पूछा है कि आउटपुट डिवाइस डिवाइस इनमें से कौन सा नहीं है। तो स्कैनर मैं आपको इनपुट डिवाइस में बताई थी, तो ये इनपुट डिवाइस है। प्लोटर, प्रिंटर, मॉनिटर, ये सब क्या है? आउटपुट डिवाइस है। I hope ये क्लियर हो गया होगा आपका, और अगर फिर भी डाउट है तो थोड़ा सा बैक करके आप देख भी सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्पेशल टास्क के लिए अन्य कुंजियों के साथ किन कुंजियों का प्रयोग किया जाता है? यानी कि which keys are used with other keys for special task. हम कुछ स्पेशल टास्क कर रहे हैं तो उसके साथ हम कौन कौन से कीज़ को यूज़ कर सकते हैं, तो ये कंट्रोल, सी टी आर एल और शिफ्ट का हम यूज़ करते हैं। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर के किस भाग को छुआ और महसूस किया जा सकता है? हर कोई आप लोग पढ़े होंगे हार्डवेयर सॉफ्टवेयर, है ना। हार्डवेयर क्या होता है? जिसको हम लोग छू सकते हैं, देख सकते हैं, उसको महसूस कर सकते हैं, तो ये हार्डवेयर हो गया। सॉफ्टवेयर क्या होता है? हम उसको नहीं देख सकते हैं, जैसे कोई पीडीएफ हम उसको, सॉरी, हम देख तो सकते हैं, छू नहीं सकते हैं। जैसे कोई पीडीएफ हम फ़ोन में निकाल के पढ़ रहे हैं तो वो सॉफ्टवेयर हो जाएगा, और उसी को हम प्रिंट आउट निकाल लिए तो वो हार्डवेयर के रूप में होगा। तो आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, कंप्यूटर डेटा एकत्र करते हैं, जिसका अर्थ है कि वो प्रयोक्ताओं को डेटा डेस करने देते हैं। तो डेटा क्या करने के लिए देते हैं? Present, store, output and input. Answer is, answer होगा यहाँ पर इनपुट करने के लिए देते हैं। अगला क्वेश्चन है, सीपीयू का पूरा नाम क्या है? ये आंसर आपको पता होगा यहाँ पर देख करके। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट जो है ये सीपीयू का पूरा नाम है। और इसी तरह और इम्पॉर्टेंट मैं आपको बता दे रही हूँ यहाँ पर, उसका भी फुल फॉर्म याद कर लेना। एम आई सी आर का फुल फॉर्म लिख लीजिएगा, यहाँ पर मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रीडर होगा। नेक्स्ट है ओ एम आर जो कि है ऑप्टिकल मार्क रीडर होगा और ए एल यू ये सब इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। ए एल यू जो है अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट होगा। तो आई होप आपको ये क्लास अच्छा लगा होगा, तो सेशन को शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स में, ऐसे ही और भी प्रैक्टिस सेशन लाए जाएंगे। तो फिर मिलते हैं अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।